आज में कक्षा साथ के अंदर कावे पांच इंद देश के निवासे उस्ता स्वाध्ये सिखाने वाले हुँ इसे पहले जब मैंने प्लांस दिल्थी कर्म्यने इंद देश के निवासे कावे की बहुत अच्छी समझात को दिल्थी अब आमें उसका सब्दसंजुती अभ्यास स्वाध्ये और फासा सुचिता सिखाने वाली हुँ उबच्चों ध्यां से समझेगा कावे पांच इंद देश के निवासे पार्ट पांच इंद देश के निवासे कक्षा साथ सबसे पहले अभ्यास है प्रशन एक प्रशनों के उत्तर दीजिए सबसे पहला प्रशन है हमारे देश की क्या विशेश्ता है तो जवाब है हमारे देश में अलग-अलग रंग, रूप और अलग-अलग वेश भाशा के लोग रहते हैं फिर भी यहां के लोग एक है इस तरह विविधिता में एकता ही हमारे देश की विशेश्ता है अभ है प्रशन डोग, सबी नदिया कब एक होती है? सबी नदिया कब एक होती है? तो उसता जवाब है सबी नदिया अलग-अलग स्थानों से निकलती है परन्तु जब वे सागर में मिलती है तब एक हो जाती है मतलब कि सभी नदिया अलग-अलग स्थान से निकलती है परन्तु जब वे सागर में मिलती है तो एक हो जाती है तीसरा प्रश्न है सभी धर्मों का सार क्या है तो जवाब है सभी धर्मों का सार एक ही है मनुष्य को बुराईयों से दूर रखना और उसे उन्नत बनाना अब आता है प्रश्न दो और में शब्द पंखुरियों को उचित करम में रख कर वाक्य बनाईए जिसमें यहाँ पर हमें शब्द पंखुरिया दी गई है जिसमें अलग-अलग शब्द दिये गए हैं उस पर से हमें वाक्य बनाने हैं जैसे कि भारत निवासी देश हम के है तो हम भारत देश के निवासी है उसके बाद आता है है की होती आवास कौयल मद्व तो कौयल की आवास मदुर होती है आखरी है फूलो हस्ते की चाहिए तरह रहना तो फूलो की तरह हस्ते रहना चाहिए आगे है बब गोले में से शब्द चुनकर अर्थ पूर्ण वाक्य बनाईए यहाँ पर गोले में हमें कुछ शब्द दिये गए हैं जैसे की रीनल है पढ़ सोहन रही मेघा खेल रहा हरेज अब उसके उपर से हमें कुछ वाक्य बनाने हैं उदाहरं के तौर पर एक वाक्य दिया गया है जैसे की सोहन पढ़ रहा है इन्हीं शब्दों का उप्योग करके हमें वह वाक्य बनाना है तो उसी तरह से हमने दूसरे वाक्य बना रहे हैं जैसे की रीनल खेल रही है मेघा पढ़ रही है हरेश पढ़ रहा है सोहन खेल रहा है इस तरह से आप इस गोले में से दिये गए शब्दों का उप्योग कर वाक्य बना सकते हैं प्रश्न तीन काव्य पंक्तियों का भावार्थ समझाईए मतलब कि हमें जो यह काव्य पंक्ति दी गए है उन्हें अपने शब्दों में समझाना है काव्य पंक्ति है घिंद देश के निवासी सभी चन एक है रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेख है जिसका मतलब है भारत तेश में रहने वाले लोगों की रंग रूप पहनावे और भासाए भले है अलग अलग हो परन्तु वे सब लोग एक हैं प्रश्न चार और और लड़की के स्थान पर क्रम सह आदमी और लड़का रखकर परिछेद फिल से लिखे परिछेद का मतलब है यहाँ यहाँ पर हमें ओरत की जगह पर आदमी और लड़की की जगह पर लड़का रखकर यहाँ परिछेद फिर से लिखना है तो मैं बोल रही हूँ उस तरह से आपको भी लिखना है एक मोटी ओरत जा रही थी तो ओरत के स्थान पर आदमी एक मोटा आदमी जा रहा था ओरत के स पीछे पीछे एक लड़की चल रही थी, लड़की के स्थान पर हमें लड़का रखना है, पीछे पीछे एक लड़का चल रहा था, लड़की छोटी और पतली थी तो लड़का छोटा और पतला था औरत को पता चला तो गूर कर बोली आदमी को पता चला तो गूर कर बोला ए लड़की मेरे पीछे पीछे क्यों चल रही है? ए लड़के मेरे पीछे पीछे क्यों चल रहा है? लड़की भुले पंसे बोली, लड़का भुले पंसे बोला, मैं तो केवल छाओं के नीचे चल रही थी, मैं तो केवल छाओं के नीचे चल रहा था, मतलब स्त्रीलिंग का जब हम पुलिंग करते हैं तो पूरी वाक्य रशना बदल जाती है स्वध्य लिखन प्रश्ण एक प्रश्णों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्ण है हिंद वासियों में कैसी विविजिताए हैं तो उसका जवाब आता है हिंद वासी अलग-अलग रंग और भूप के हैं उनके पहनावे अलग-अलग हैं वे अलग अलग भाशा बोलते हैं वे अलग अलग धर्मों में मानते हैं इस प्रकार हिंद वासियों में विविद्ध ताई हैं इस प्रश्ण की जवाब के स्थान पर हम अपने तरह से और शब्द भे लिख सकते हैं दूसरा प्रश्ण है माला में कौन कौन से फूल एक रूप हुए हैं तो कविता का जो वाक्य है बेला गुलाग जुही चमपा चमेली प्यारे प्यारे फूल गुंथे माला में एक हैं तो वहे जवाब आएगा कि माला में बेला गुलाग जुही चमपा चमेली आदी तरह तर प्रश्न 3 इस कविता में किन नदियों का उल्लेक है तो इस कविता में गंगा, यमना, ब्रह्मपुत्र, खृष्णा और कावे जैसी नदियों का उल्लेक हैं कावे में आता है गंगा यमना ब्रह्म पुत्र कृष्णा कावेरी जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है चोथा है नदियों से हमें क्या संदेश मिलता है तो नदिया हमें क्या सिखाती है तो हमारे देश में अनेग नदिया है जो अलग-अलग स्थान से निकलती है परंतु अंत में वे सागर से मिलकर एक हो जाती है यहाँ नदियों से हमें संदेश मिलता है कि जैसे नदिया अलग-अलग होकर भी एक हो जाती है उसी तरह हम भारतवासी अलग-अलग होने पर भी एक होकर रहें अब आता है प्रश्न दो पोस्टत में जो शब्द समानार्थी नहीं है उन पर गेरा कीजिए और समानार्थी शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए ध्यान रखें यहां पर लिखा है समानार्थी नहीं है तो पहला जो वाक्य है पंथ, राह, रास्ता और पैर जिसमें पैर अलग शब्द है पंथ, राह और रास्ता तीनों का अर्थ एक ही है तीनों एक दूसरे के समानार्थी है अब पंत, राह और रास्ता इन पर से हमें वाक्य प्रयोग करने हैं जो बच्चों को खुद ही वाक्य बनाने हैं अब है दूसरा कुसुम, पुस्प, फूल और काटा तो काटा अलग शब्द है अब आगे है आम, अनुठा, निराला और अनोखा इसमें आम वह एक पल का नाम है जो अलग है अनुठा, निराला, अनोखा यह तीनो एक दूसरे के समानार्थी शब्द है जन, मनुष्य, मानव और स्त्री तो त्री अलग शब्द है, तो उसके उपर हम घिरा बनाएगे अब तीनो शब्दों को लेकर, जो वाक्य प्रयोग करना है वहाँ बच्चों को खुद ही करना होगा भासा सच्जिता, प्रियंका करती है मीना, आज तू चुक्चाप क्यों बैठी है मंदिर नहीं आना यानि मीना के लिए तू सर्वनाम का उप्योग किया गया है मीना करती है, नहीं, मेरा मन नहीं लगता यानि मीना के स्थान पर मेरा शब्द का उप्योग किया गया है प्रियंका करती है, अरे हाँ, आज कल तुम बहुत खेल रही हो न मीना करती है, मैं क्रिकेटर बनना चाहती हूँ, पर मुझे खेलना रास नहीं आया यानि मीना ने अपने लिए मैं और मुझे शब्द का उप्योग किया है प्रियंगा बुशती है क्यों? मिना ने कहा कल मैं मुहले में खेल रही थी तब गेंद ने सीमा मौसी के घर की खिड़की का काच तोड़ दिया उन्होंने मा से सिकायत कर दी मिना ने अपने लिए मैं का उपयोग किया है और उन्होंने उन्होंने सीमा मौसी के लिए उपयोग किया गया है अब प्रियंगा करती है ओ, अब समझी तेरी उदासी का राज खेलते समय दूसरों का भी ख्याल रखना चाहिए मीना करती है आपकी बात बिल्कुल सच्ची है अब मैं ध्यान रखोंगी आप उसने प्रियंगा के लिए उपयोग किया है और मैं यानि मीना उप्योग के समभात में से व्यक्ति वाचक संज्याए च्छांट कर लिखे संज्या यानि नाम तो नाम में है प्रियंगा दूसरी संज्या है मीना और आदी है सीमा आगे है इन व्यक्ति वाचत सम्या सब्दों के लिए जिन सब्दों का प्रयोग किया है उनकी सुची बनाई तो इसके लिए पहले हमें यहाँ पढ़ना होगा तब हमें पता लगेगा कि कौन सा शब्द प्रियंका, मीना या सीमा मौसी के लिए बताया गया है तो सबसे पहले है प्रियंका मीना आज तू चुपचाप क्यों बैटी है तो तू मीना के लिए उप्योग किया गया है तो यहाँ पर हम लिखेंगे तू आगे है मीना नहीं मेरा मन नहीं लगता मेरा यानि मीना के लिए उप्योग किया गया है मेरा आगे है प्रियंता अरे हाँ आज कल तुम बहुत खेल रही होना यानि तुम तुम यानि मीना आगे है मीना का कहना है मैं क्रिकेटर बनना चाहती हूं मैं यानि मीना आगे है पर मुझे खेलना रास नहीं आया मुझे यानि मीना प्रियंका कहती है क्यों? मीना ने कहा कल मैं मुहले में खेल रही थी तब गेंद ने सीमा मौसी के घर की खिड़की का काच तोड़ दिया उन्होंने मा से सिकायत कर दी तो मैं यानि मीना जो एक बार लिख चुके हैं और बाद में आता है उन्होंने उन्होंने यानि सीमा मौसी उन्होंने बाद में हैं प्रियंका कहती है ओ अब समझी तेरी उदासी का राज खेलते समय दूसरों का भी ख्याल रखना चाहिए तेरी तेरी यानि मीना अब मीना कहती है आपकी बाद बिल्कुल सच्ची है अब मैं ध्यान रखोंगी आप आप यानि प्रियंका और है मैं च्वागी आचुका है तीसरा प्रश्न है परिभाशा पून कीजी जो शब्द खाली जगह के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उन्हें सर्वनाम कहती है यानि जो नाम है प्रियंका, मीना और सीमा जिन्हें संग्या कहती है तो जो शब्द संग्या के स्थान पर रखा जाता है उन्हें सर्वनाम करते हैं अब हम प्रश्न चार देखेंगे वाक्तियों को पढ़िये और बोलने वाले, सुनने वाले और अन्य व्यक्ति को सुचित करने वाले जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया है उन्हें खाली जगह में लिखिए तो पहला है मुझे बल्ले बाजी में मजा आता है मतलब बोलने वाला व्यक्ति है मुझे दूसरा है हम मैच जीत गए हम यानि बोलने वाला व्यक्ति है हम तीसरा है तुम अच्छे क्षेत्र रक्षक हो यानि तुम तुम्हारी गेंद बाजी का जवाब नहीं तुम्हारी पाचवा वह कैप्टन है यानि वह उसने एक लंबा छक्का लगाया तो उसने अब पाचवा है पाचवा है विधानों को पढ़िये और खुद के लिए प्रयुक्ति सर्वनाम शब्दों को छांट कर ठाली जगह में लिखिये तो पहला वाक्या है अब राजीव स्वयम बनले बाजी करने आया तो राजीव ने अपने लिए जी शब्द का प्रयुक्ति किया है तो वह है स्वयम दूसरा है मैं अपने आप चला जाओंगा अपने आप अपने कावे 5 हिंद देश के लिवाजी उसका स्वाध्याय अप्यास और भासर सजिता अच्छे से समझ दे होगी अब आप इसे अपनी नोर्डुक में अच्छे अक्षे रूमी ने कीजिए जलेगा